या अनुरागी चित्त की गति समझे नहीं कोई, ज्यो ज्यो बूढ़े श्याम रंग त्यों तो उजलू होई। यहाँ पे कहा गया है कि जो व्यक्ति कृष्ण से बहुत अधिक प्रेम करता है उसकी गति को कोई नहीं समझ सकता। वह जैसे जैसे कृष्ण प्रेम में डूबता जाता है वैसे वैसे उसका हृदय और निर्मल सुंदर बनता जाता है। सारी बुराइयां उसकी अच्छाइयों में बदल जाती है। कहा गया है उदाहरण देकर कि ये सोचो कि अगर श्याम भगवान का रंग सांवला है, पर अगर उनकी भक्ति में लीन होते हैं तो हमारे, हमारा जो गुण है वह कभी काला नहीं होता है। हम उनके गुणों को अपनाते हैं, उनके रंग को नहीं अपनाते हैं। दूसरे इसमें कहा है, घरु घरु डोलत दीन हवे, जनु जनु जाचतु जाई, दिए लोभ चश्मा चखनु, लघु लघु पुनि बड़ो लखाई। यहाँ कहा गया है कि लोभी मनुष्य दीन बनकर, गरीब बनकर घर घर गिड़गिड़ाता हुआ फिरता रहता है और हर किसी के सामने हाथ फैलाकर उनसे प्रार्थना करता है। उनकी, उसकी आंखों पर लोभ का चश्मा लगा हुआ है, जिसे उसे छोटा मनुष्य भी बड़ा और धनवान दिखने लगता है। और इसी लोभ के कारण उसे यह ज्ञात नहीं रहता कि जिससे वह प्रार्थना याचना कर रहा है उसमें देने का सामर्थ्य नहीं है। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाई, उही खाए बोराई जगु इही पाए बोराई। स्वर्ण, सोना और धतूरा को कनक कहा गया है। स्वर्ण में धतूरे से अधिक मादकता होती है, नशा होता है। धतूरा खाने से व्यक्ति को नशा होता है, परंतु जब सोना उसे मिल जाता है, गोल्ड, सोना यानी यहाँ पे गोल्ड है, गोल्ड सोना मिलने से उसे नशा हो जाता है, अर्थात व्यक्ति क्या हो जाता है, घमंडी बन जाता है, घमंड आ जाता है और वह अपनों से दूर होने लगता है। यानी यहाँ सोने का अधिक पाना भी ठीक नहीं कहा गया है। गुनी गुनी सबके कहे, निगुनी गुनी न होतु, सुनियो कहु तरु अर्कते अर्क समान उदोतु। यहाँ कहा है गुणों, गुनी यानी गुणों से रहित किसी व्यक्ति को यदि सारा संसार गुनी है, बहुत अच्छा है ऐसा कहकर बुलाने लगे तो वह गुनी नहीं हो जाता। बोलने से कोई गुनी नहीं होता है, गुनी होने के लिए उसमें गुण होना ज़रूरी है। जिस प्रकार से आग के पेड़ को अर्क कहा जाता है, पर वह अर्क, अर्क सूर्य को भी कहा जाता है, पर वह सूर्य के समान किरण नहीं देता है, उजाला या प्रकाश नहीं देता है। प्रकाश सूर्य से ही होता है, अर्थात जिसमें गुण हो वही गुणी कहलाकर सम्मान पाता है। सिर्फ नाम देने से या नाम होने से उसमें वह गुण नहीं आते।
नर की अरु नल नीर की गति एके करि जोई, जे तो नीचो हवे चले ते तो ऊंचो होई। यहाँ पे कहा गया है कि मनुष्य और अरुणल, अरुणल यानी फुहारे की गति दशा एक जैसी है। फुहारा जितना नीचे होता है वो उतना ही ऊंचाई पर जाकर फिर नीचे आता है। इसी प्रकार व्यक्ति भी जितना विनम्र, जितना उसका स्वभाव नम्र होगा, उतना ही वह उन्नत और श्रेष्ठ होता है और उसका हर जगह मान सम्मान होता है। अति अगाधु अति ओथरो नदी कूप सरुबाई, सो ताको सागरु जहाँ जाकी प्यास बुझाई। यहाँ कहा गया है कि नदी, कुआं, सरोवर या बावड़ी, चाहे उसमें अतः यानी बहुत जल है अथवा कुछ भी जल नहीं है, अर्थात बहुत कम जल है, परंतु प्यासे व्यक्ति की जो प्यास बुझा देता है उसके लिए तो वही सागर के समान है। प्यास के लिए वह सागर व्यर्थ है जिसका पानी नहीं पी सकते, जिससे प्यास नहीं बुझती है। प्यासे के लिए तो थोड़ा भी पानी मिल जाए जो पीने लायक हो, वही उसके लिए उस, उस सागर के समान कहा गया है। इसी प्रकार आदमी आदमी हमारे किसी काम न आए और छोटा आदमी समय पर हमारी सहायता करे तो वह छोटा व्यक्ति हमारे लिए सागर के समान बन जाता है। बुरो बुराई जो तजे तो चित्तु खरो सकातु, जो निकलंक मयंकु लखी गने लोग उत्पातु। यहाँ कहा गया है कि यदि बुरा आदमी बुराई करना छोड़ दे तो भी चित्त उससे डरता है। जैसे चंद्रमा को कलंक रहित देखकर लोग उपद्रव की आशंका करना लगते हैं, तो उसी प्रकार से बुरे व्यक्ति की बुराई छोड़कर भला बन जाता है तो लोग सोचते हैं कि शायद यह कुछ नया सोच रहा है उपद्रव करने के लिए। समय समय सुंदर सबे रूप कुरूप न कोई, मन की रुचि जेति जीते तित तेति रुचि होई। यह समस्त सृष्टि प्रभु की बनाई हुई है, इसमें कोई सुंदर या कोई असुंदर नहीं है। ईश्वर की जो संपूर्ण सृष्टि है यह पूरी सुंदरता से भरी हुई है, परिपूर्ण है।
अपने अपने अवसर पर सभी को सभी वस्तुएँ सुंदर लगने लगती है। मनुष्य के मन की चाह जितनी अच्छी होती है, उसे समस्त वस्तु उतनी ही सुंदर दिखाई देती है। अर्थात इसमें मन की चाह को बताया गया है। समझ में आया बच्चों? तो मैंने एक बार पूरी कविता की पंक्तियों को आपको स्पष्ट करके बताया है। अब हम स्वाध्याय की ओर बढ़ेंगे। आपको जितना भी समझ रहा है आपको सब रिवाइज करना है। यह कविता भी आपको याद करना है ओरल की दृष्टि से। शब्द संसार लिखना है आपको। मैं तो पीडीएफ फ़ाइल दूँगी ही, उसमें तो आपको जो भी दिए गए हैं शब्दार्थ वो तो लिखना है, साथ साथ में एक आधा कुछ छूट गया तो इसमें से भी आपको देख के लिखना है। पठनीय अन्य नीतिपरक दोहों का अपने पूर्व ज्ञान तथा अनुभव के साथ मूल्यांकन करें एवं उनसे सहसंबंध स्थापित करते हुए वाचन कीजिए। और भी नीतिपरक दोहे हैं बिहारी जी के, कबीर जी के, सूरदास जी के, तो वो दोहों को आपको वाचन करना है। लेखनीय अपने अनुभव वाले किसी विशेष प्रसंग को प्रभावी एवं क्रमबद्ध रूप में लिखिए। आपका कोई विशेष प्रसंग होगा जीवन का तो उसको आपको लेखन कार्य करना है। कल्पना पल्लवन, निंदक नियरे रखिए, इस पंक्ति के बारे में अपने विचार लिखिए। निंदक, निंदक यानी निंदा करने वाले लोग, नियरे यानी पास, रखना यानी रखिए, रखो। तो यहाँ पे कहा है इस पंक्ति का अर्थ स्पष्ट करना है। अब मैंने बता दिया है कि निंदक नियरे रखिए, अर्थात निंदा करने वाला व्यक्ति हमारे आसपास होना चाहिए। क्यों? क्योंकि निंदा करने वाले व्यक्ति अगर हमारे आसपास होते हैं तो उससे हमें हमारा जो ग्रोथ है वो और अच्छी होती है। क्योंकि जब कंपटीशन में जब हम प्रतिभागी बनते हैं किसी के तो हम और अच्छा करने का प्रयास करते हैं। तो इसलिए हमेशा कहा गया है कि निंदक नियरे राखिए, यानी निंदा करने वाला व्यक्ति हमेशा हमारे आसपास होना चाहिए। आसपास ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हिंदी साहित्यकारों की जानकारी पुस्तकालय, अंतर्जाल आदि के द्वारा प्राप्त कर चर्चा करें तथा उनकी हस्तलिखित पुस्तिका तैयार कीजिए। और भी लेखकों जो है, लेखक, लेखिका, कवित्री, कवि, उनके आपको साहित्यकारों की जानकारी पुस्तकालय, अब लाइब्रेरी तो नहीं है, आप लोग इंटरनेट अंतर, अंतर्जाल यानी इंटरनेट से देख सकते हो जिन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला हुआ है। पाठ के आँगन में नर की अरुणल नीर की इस दोहे के प्राप्त संदेश स्पष्ट कीजिए। आपको इसमें क्या दोहे से समझ में आ रहा है वो आपको लिखना है। शब्दों के शुद्ध रूप लिखिए। घरू घर, उजलू उज्जवल। पाठ से आगे दोहे प्रस्तुतिकरण प्रतियोगिता में अर्थ दो सहित दोहे प्रस्तुत कीजिए।
भाषा बिंदु। निम्नलिखित मुहावरे कहावतों में गलत शब्दों के स्थान पर सही शब्द लिखकर उन्हें पुनः लिखिए। मुहावरे कहावतें दिए गए हैं, मैंने एक करके दिखाया है। कुछ शब्दों में मात्राएँ गलत हो सकती है, शब्द गलत हो सकता है, तो उसे आपको सही करके लिखना है। यह आपका गृह कार्य भी है। टोपी पहनना, टोपी पहनना नहीं कहते हम, टोपी पहनाना यानी दूसरों को उल्लू बनाना। गीत न जाने आंगन टेढ़ा, क्या है इसके ये क्या सही होगा इसका? नाच न जाने आंगन टेढ़ा। अदरक क्या जाने बंदर का स्वाद, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। कमर का हार गले का हार। नाक की किरकिरी होना, क्या है इसका? आँख की किरकिरी होना। गेहूं गीला होना, तो क्या आता है यहाँ पे? गेहूं गीला होना, आटा गीला होना कहते हैं हम, गेहूं गीला होना नहीं कहते। अब पछताए होत क्या जब बंदर चुग गए खेत, चिड़िया चुग गई खेत। दिमाग खोलना, दिमाग खाना होता है। तो मैंने उत्तर भी अभी आपको बता दिए हैं, तो सिर्फ आपको उत्तर यहाँ पे लिखने हैं। तो इतना गृह कार्य आपको करना है। यह कविता हमारी यहाँ पे समाप्त होती है। कविता को याद करो, अर्थ स्पष्टीकरण बताया है उसको एक बार फिर से याद कीजिए और <coughs> कॉपी में लिखिए। इसके साथ में आपको पीडीएफ फाइल दी जाएंगी, उसमें दिए गए सभी बातों को आपको ज़रूर कॉपी में लिखना है। कॉपी आपको आपकी कंप्लीट करना है। धन्यवाद।